Hello guys, welcome to my channel. मेरा नाम है मनदीप और आज की video में बात करेंगे बहुत ही ज़्यादा यूजफुल सॉफ्टवेयर के बारे में। तो video का थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज की video है किस टॉपिक के बारे में। तो एक क्वेश्चन जो मेरे को रिसेंटली बहुत ज़्यादा आ रहा है Instagram पे, तो हद से ज़्यादा मेरे को ये वाले मैसेजेस आते हैं कि भाई हमने एक सेकंड हैंड iPhone परचेज़ किया है, उसमें जो है Apple ID लगी हुई है, बट उसका Password जो है वो जिससे परचेज़ किया था उसको नहीं पता। इनफैक्ट कई बार ऐसा होता है कि हम खुद भी जो है अपने iPhone में अगर कोई Apple ID आपने साइन इन की हुई है और काफ़ी समय से आप उसको यूज़ कर रहे हैं तो Password कई बार भूल जाते हैं। और in in fact in some cases iCloud activation lock जो है वो भी इसमें हो जाता है एनेबल, जिसकी वजह से जो है आप अपने device को यूज़ ही नहीं कर पाते हैं बिल्कुल भी। तो ये वाला क्वेश्चन जो है ये भी मेरे को बहुत ज़्यादा बार आया कि भाई मेरे device में iCloud Activation Lock है, या फिर मैं सेकंड हैंड iPhone परचेज कर रहा हूँ उसमें जो है ऑलरेडी ऐसा लॉक लगा हुआ है, कोई बंदा मुझे बोल रहा है कि भाई ये लॉक लगा हुआ है बट मेरे को Password याद नहीं है। तो जनरली मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि आप जेन्युइन और ट्रस्टी device ही कीजिए परचेज, बट कई बट कई बार ऐसा भी हो जाता है कि हम एक्चुअल में Password भूल जाते हैं, हमें नहीं रहता याद, या फिर एक्सीडेंटली जो है iCloud Activation Lock हो जाता है एक्टिवेट मल्टीपल टाइम्स ट्राई करने के बाद। तो ऐसे कुछ केसेस में क्या कुछ ऑप्शंस आपके पास बचते हैं, आज की video में करेंगे इसके बारे में बात। तो आज की video में जो है मैं आपको दिखाऊंगा AnyUnlock software, जिसकी मदद से जो है अगर आप अपने iPhone की Apple ID भूल गए हैं, इनफैक्ट उसका Password भूल गए हैं, तो आप उसको इजीली कर सकते हैं रिमूव। या अगर आप iCloud Activation Lock पे स्टक हैं और आपको उसको रिमूव करना है तो वो भी जो है आप इजीली bypass कर सकते हैं। तो video स्टार्ट करने से पहले गाइज, अगर आप मेरे channel पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो thank you so much for visiting my channel. I hope ये video आपको पसंद आएगी और प्लीज़ अगर ये आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स से, ताकि जो भी लोग सिमिलर क्वेश्चन रखते हैं कि iPhone में अगर Apple ID में लॉक लग गया, Activation Lock है, तो उसको कैसे किस तरीके से हम कर सकते हैं रिमूव। और प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे channel को और हेल्प करें मुझे टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का एम रीच करने में। बाकी अगर आप पहले से मेरे channel से जुड़े हुए हैं तो thank you so much for your support. Please इस video को मैक्सिमम शेयर करें। तो चलिए video को करते हैं स्टार्ट। तो अब मैं आपको ले जाता हूँ अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे और दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो है सॉफ्टवेयर करता है वर्क। तो सबसे पहले मैं ओपन करता हूँ सॉफ्टवेयर को, और एक चीज़ जो इसको स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ, जब भी आप इस वाले सॉफ्टवेयर को अपने device में करेंगे इंस्टॉल तो उससे पहले जो है आपको iTunes को भी करना होगा इंस्टॉल। ये अपने आप ही आपको एक पॉपअप देगा कि अपने फ़ोन की सारी डिटेल एक्सेस करने के लिए आपको अपने device में iTunes जो है वो भी करना होगा इंस्टॉल। तो, तो iTunes जो है वो भी आप गूगल से कर सकते हैं डाउनलोड। और हालांकि बीच में iTunes का कोई वर्क नहीं है, सिर्फ उसको इंस्टॉल करना है इस सॉफ्टवेयर को पूरी फंक्शनैलिटी को वर्क करने के लिए। तो अब एक बार जो है मैं अपने iPhone को करता हूँ इससे कनेक्ट। तो अभी जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें जो है Apple ID already sign in है और इसको मैं कर देता हूँ अलाउ। तो, तो नॉर्मली ये सॉफ्टवेयर भी जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस जो है आपको करता है ऑफर। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें आप अनलॉक Screen Passcode कर सकते हैं, bypass M D M, unlock Apple ID, bypass iCloud activation lock, उसी के साथ साथ remove SIM lock, turn off find my iPhone और काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो आपको इसमें मिलते हैं। बट मैं आज आपको जो है Apple ID remove करके दिखाऊंगा iPhone सिक्स एस में से। तो एक बार जो है करते हैं स्टार्ट। तो अब यहाँ पे जो है मेरे को सिंपली क्लिक करना है unlockappleid पे। ये मैंने किया क्लिक। अब तो ये कुछ ऑप्शंस है जो इसमें दिखा रहा है कि क्या क्या इश्यूज है जो ये करता है resolve, forgot Apple ID passcode, so unable to listen Apple music, और या फिर किसी भी कारण से अगर आप Apple ID भूल गए हैं, उसका Password भूल गए हैं, तो ईजिली आप कर सकते हैं रिमूव। तो इसको क्लिक करता हूँ स्टार्ट now.
तो अब इसने जो है फ़ोन की डिटेल दिखा दी है, Aditya's iPhone, iPhone six S, iOS fifteen point seven point one पे कर रहा है रन। और ये है कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पर कर रही है शो कि अगर आपका find my iPhone turn off है तो सभी सपोर्टेड device में से कोई भी डेटा जो है वो नहीं होगा लॉस अनलॉक करते वक्त। उसी के साथ साथ अगर वो टर्न ऑन है तो iOS 10.2 से 11.3 तक में कोई डाटा लॉस नहीं होगा, but below iOS 10.2 and above 11.4 and above उन सब में जो है डाटा सारा का सारा हो जाएगा लॉस। तो चलिए एक बार करते हैं अनलॉक। हालांकि इस वाले फ़ोन में भी कोई भी डाटा नहीं है, सिर्फ Apple ID साइन इन है। तो सिर्फ इस video के पर्पज़ से जो है मैंने इसमें सिर्फ Apple ID की है साइन इन आपको दिखाने के लिए। तो करता हूँ क्लिक अनलॉक नाउ पे। अब इसमें आ रहा है check and confirm your device status, please, please make sure the screen passcode and the two factor authentication are turned on और your device will be locked by the activation lock. तो Apple ID remove करने से पहले आपको दो ऑप्शन ये दिखा रहा है कि अगर आपके फ़ोन में आपने पासकोड सेट नहीं किया हुआ तो उसको सेट कर लें, और Apple ID की सेटिंग्स में जाके अगर आपने टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन आपका ऑन नहीं है तो उसको ऑन कर लें, अदरवाइज जो है इसमें Activation Lock लग जाएगा। तो अब इसको मैं करता हूँ कंटिन्यू, because मेरे में दोनों के दोनों जो है ऑलरेडी हैं एनेबल्ड। तो और अब जो है ये यहाँ से है पूरा का पूरा फर्मवेयर करेगा डाउनलोड और वापस से रीइंस्टॉल कर देगा device में, और ये हो जाएगा फैक्ट्री रीसेट। तो करते हैं यहाँ से क्लिक डाउनलोड पे। 4.91 GB का जो है पूरा का पूरा फर्मवेयर यानी कि 15.7.1 जो है वो पूरा का पूरा इसमें नया डल जाएगा और फ़ोन हो जाएगा अनलॉक। तो अब इसमें जो है समय लगेगा डाउनलोड होने में, तो इस वाले पार्ट को जो है मैं कर देता हूँ स्किप। तो अब सॉफ्टवेयर जो हो चुका है डाउनलोड, अब ये verify and decompressing the firmware file. तो पूरा का पूरा 4.91 GB हो चुका है डाउनलोड। अब ये इसको वेरीफाई कर रहा है और उसके बाद जो है अनलॉक वाला प्रोसेस हो जाएगा स्टार्ट। तो अब लैपटॉप में आ चुका है download complete. All data on the device will be erased after removing the Apple ID successfully. Your device will be updated to the latest iOS version after unlocking. Please make sure that your device has enough power. तो अब मैं क्लिक करता हूँ अनलॉक नाउ पे। तो अब जैसे सॉफ्टवेयर एक्सट्रैक्ट होना स्टार्ट हुआ है, iPhone में जो है कनेक्ट टू आईट्यून्स वाला लोगो आ चुका है। तो ऑलरेडी जो है कनेक्टेड है device और अनलॉकिंग प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा जैसे ही सॉफ्टवेयर होगा एक्सट्रैक्ट। तो अब इसको रखता हूँ साइड में और वेट करते हैं कि कितनी देर में होता है अनलॉक। तो एक्सट्रैक्शन जो है कंप्लीट हो चुका है और अब ऑप्शन आ गया removing Apple ID, please wait. तो जैसे कि आप देख सकते हैं फ़ोन में जो है Apple का लोगो आ चुका है और अब जो है ये प्रॉपरली पूरा का पूरा होगा स्टार्ट और इसमें डाउनलोड हो जाएगा सॉफ्टवेयर। तो इस वाले प्रोसेस में भी थोड़ा सा लगेगा इस समय, तो इस वाले पार्ट को भी जो है मैं कर देता हूँ अब स्किप और सीधा आपको दिखाता हूँ अगला स्टेप। तो ऑलमोस्ट 97% जो है हो चुका है और अब जो है ये अनलॉक होने वाला है। उसी के साथ साथ फ़ोन में भी जैसे कि आप देख सकते हैं ये Apple का लोगो है, ये हो चुका है कम्प्लीटली 100% डाउनलोड। फ़ोन में जो ये प्रोग्रेस बार है ये भी इंक्रीज़ हो रहा है साथ साथ। तो ये जो है अनलॉक अब होने वाला है और वहाँ पर आ चुका है रिमूविंग 100%। तो रिमूविंग जो है इसमें मल्टीपल टाइम्स आ रहा है, दो तीन बार, दो बार इनफैक्ट आ चुका है और अभी भी जो है रिमूविंग कर रहा है शो। तो maybe this is a process जैसे कि करता है वर्क। तो एक बार जो है ये हो जाए कंप्लीट, फिर करते हैं फ़ोन को चेक।
तो अब फ़ोन में आ गया है restarting your device please wait, और iPhone में भी जो है प्रोग्रेस कंप्लीट हो गया, Apple का आ गया लोगो। तो अब नॉर्मली जैसे हम अपने नए iphones को सेटअप करते हैं वैसे ही सेम जो है इस वाले iPhone को मैं करूँगा सेटअप, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ फाइनली Apple ID इसमें से हो चुकी है रिमूव। तो अब जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है एक छोटा सा पॉपअप आ गया जिसमें लिखा हुआ है please setup your device by following instructions on your device, और यहाँ पर नीचे लिखा आ रहा है कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट, यानी कि प्रोसेस जो है वो हो चुका है कंप्लीट। अब बस मुझे वेट करना है फ़ोन के इस बार के प्रोग्रेस को कंप्लीट होने का, और उसके बाद जो नॉर्मल जैसे हम अपने device को सेटअप करते हैं लैंग्वेज और रीजन सेलेक्ट करके, उसी तरीके से जो हम फ़ोन को करेंगे सेटअप। जैसे तो अब जो है फ़ोन हो चुका है स्टार्ट और मैंने लैंग्वेज सेलेक्ट कर ली है। उसके बाद जो है इसने वाईफाई मांगा, जैसे नॉर्मल हम फ़ोन को करते हैं सेटअप, और अब इसमें आ रहा है वेट फॉर फ्यू मिनट्स। तो, तो अब फ़ोन जो है हो रहा है नॉर्मली सेटअप, ये मैंने क्या कंटिन्यू। तो फ़ोन जो है हो चुका है सेटअप। और इसमें एक बात मैं और बता दूं, मैंने जो है iCloud Activation Lock जो है वो नहीं किया रिमूव, तो ये जेल ब्रेक भी नहीं हुआ है, तो जेल ब्रेक का जो एक आइकन आता है वो भी इसमें नहीं है। तो नॉर्मली जो है फ़ोन रिबूट हुआ है, उसमें नया फर्मवेयर डाउनलोड हुआ है फिर से पूरा का पूरा, और काफ़ी ईजिली जो है ये हो चुका है रिमूव। अब एक बार देख लेते हैं Apple ID को भी वेरीफाई कर लेते हैं कि वो साइन आउट हुई है या नहीं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं Apple ID जो है साइन आउट हो चुकी है device से, और अब यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है sign in with your Apple ID. तो जो भी कोई नई Apple ID आप अगर क्रिएट करते हैं तो आप उससे साइन इन कर सकते हैं, या ऑलरेडी अगर आपकी कोई है तो आप उससे भी कर सकते हैं इसको साइन इन। और फ़ोन जो है नॉर्मली एकदम सही वर्क कर रहा है, उसमें कोई भी इशू नहीं है, परफेक्टली जो है सारे के सारे फंक्शन इसके कर रहे हैं वर्क। तो काफ़ी ईजिली जो है इस वाले सॉफ्टवेयर ने जो है इसमें से Apple ID को कर दिया है रिमूव। तो हार्डली मेरे ख्याल से आधा घंटा मैक्सिमम इसमें लगा होगा, वो भी because internet की स्पीड मेरे ऑफिस में थोड़ी स्लो है, तो इस वजह से फर्मवेयर को डाउनलोड होने में लग गया था थोड़ा सा समय। बट ओवरऑल प्रोसेस जो था काफ़ी ईजी था, स्टेप बाय स्टेप अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो काफ़ी आसानी से जो है ये आपकी डिवाइसेस को कर देता है अनलॉक। तो गाइस देखा आपने कितनी आसानी से जो है AnyUnlock की मदद से मैंने जो है अपने iPhone में से रिमूव कर दिया है Apple ID। तो इसी तरीके से जो है सॉफ्टवेयर की मदद से आप भी जो है अपने किसी पुराने iPhone या जो भी अगर सेकंड हैंड iPhone आपने परचेज किया है तो उसमें अगर कोई Activation Lock लगा हुआ है या Apple ID का Password उनको नहीं पता है तो वो ईजिली जो है आप कर सकते हैं रिमूव। उसी के साथ साथ काफ़ी और सारे फीचर्स भी है जो मैंने स्टार्टिंग में ही video में आपको बताए हैं। तो सॉफ्टवेयर जो है डेफिनेटली बहुत ज़्यादा काम का है, काफ़ी यूजफुल सॉफ्टवेयर है और काफ़ी लोगों के बहुत ज़्यादा आएगा काम। तो आप भी अगर इस वाले सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसी के साथ साथ कमेंट में जो है मैंने पिन भी किया हुआ है इसको, वहाँ पर आप इसकी साइट से जो है इसको कर सकते हैं डाउनलोड और परचेज कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं इसके सभी फीचर्स को। So that's it for today's video guys. I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर ये video आपको यूजफुल लगी तो प्लीज़ इसे डेफिनेटली शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि जो भी लोग अगर ऐसा कोई इशू फेस करते हैं device को अनलॉक करने का, Apple ID भूल गए हैं, Activation Lock पे स्टक है, तो इस वाली सॉफ्टवेयर की इन्फॉर्मेशन जो है उनको मिल सकेगी और वो ईजिली जो है अपने डिवाइसेस को कर सकेंगे अनलॉक।
बाकी ऐसी और यूजफुल वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और हेल्प करें मुझे टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का एम रीच करने में, और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं ऐसी और यूजफुल वीडियोस डालूं तो उनकी नोटिफिकेशन जो है आपको मिल सके। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप उसे प्लीज़ कमेंट में पोस्ट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे Instagram पर डायरेक्टली मैसेज भी कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स दे दूंगा। Thank you so much for watching the video guys, stay safe, take care and good bye.